नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net hindi की हमारी तैयारियां चली हैं और एक महीना एक लक्ष्य जेआरएफ जो ये नई मुहिम हमने छेड़ी है, इसके अंतर्गत हमने अपनी दो जो Mock Test हैं वो कर लिए हैं इससे पहले, जिसमें हमने दिसंबर 2019 वाला जो एग्ज़ाम हुआ है उसके 25 प्रश्न हमने इससे पीछे वाली वीडियो में कर दिए हैं। अगर आपने अभी तक हमारी वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर एमसीक्यूज़ नाम से जो प्लेलिस्ट है उसको चेक कर सकते हैं, जिस पर वो 25 प्रश्न आपको मिल जाएंगे। तो आज हम इस प्रश्नोत्तरी का जो भाग तीसरा है उसको करने जा रहे हैं। इसमें हमने जो दिसंबर 2019 की परीक्षा हुई है उसमें जो आगे के 26 से लेकर के 50 तक के जो क्वेश्चन हैं उनको लिया है, उनको हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर 26 जो कहता है कि कवि कर्म और काव्य भाषा किस आलोचक की समीक्षा कृति है। तो देखिए सीधा सा टू द पॉइंट प्रश्न पूछा गया है कि कवि कर्म और काव्य भाषा किस आलोचक की समीक्षा कृति है। तो देखिए मलयज है, रामस्वरूप चतुर्वेदी है, परमानंद श्रीवास्तव है और प्रभाकर श्रोत्रिय है। तो सबसे पहले तो बात आती है कि ये जो चारों आलोचक हैं या समीक्षक हैं ये कैसे हैं, ये नई समीक्षा से हैं, है ना, और इनकी जो समीक्षा भी है वो क्या है, नई समीक्षा ही है। तो इनमें से कौन ऐसा कवि, ऐसा आलोचक है जिसने कवि कर्म और काव्य भाषा लिखी है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर 3, परमानंद श्रीवास्तव। तो उनकी कृति का नाम क्या है, कवि कर्म और काव्य भाषा। तो इन्होंने लगभग 10-11 इनकी जो समीक्षात्मक कृतियां हैं, आइए अब हम उनको देख लेते हैं कि कौन-कौन सी हैं। तो परमानंद श्रीवास्तव की जो आलोचनात्मक कृतियां हैं, देखिए नई कविता का परिप्रेक्ष्य, ये उन्होंने 1968 में लिखी। उसके बाद कवि कर्म और काव्य भाषा जो हमारे प्रश्न भी है, और ये इन्होंने कब लिखा है, 1975 में। उपन्यास का यथार्थ और रचनात्मक भाषा 1976, जबकि समकालीन कविता का व्याकरण इन्होंने लिखा 1980 में। उसके बाद शब्द और मनुष्य 1988, कविता का यथार्थ भी कब है, 1988। उपन्यास का पुनर्जन्म 1995, जबकि कविता का अर्थात इन्होंने लिखा 1999 में। और कविता का उत्तर इन्होंने कब लिखा है, 2004 में। अंधेरे कुएं से आवाज़ 2005, जबकि दूसरा सौंदर्य शास्त्र क्यों 2005 में। जो 2000 के बाद की रचनाएं हैं उन पर हमने ज़्यादा फोकस नहीं करना है, क्योंकि हमारे पाठ्यक्रम में जो शामिल हैं वो है 2000 तक की ही रचनाएं। तो ठीक है, परमानंद श्रीवास्तव ने लगभग 11 इनकी आलोचनात्मक कृतियां हैं, और ये मैंने बता दिया आपको कि कवि कर्म और काव्य भाषा किसकी है, इन्हीं की आलोचनात्मक कृति है। तो ये था प्रश्न नंबर 26। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर 27। तो देखिए आवारा मसीहा किस साहित्यकार की औपन्यासिक जीवनी है? तो देखिए आवारा मसीहा हर बार ये परीक्षा में पूछा जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है ये। इसका जो सही आंसर होगा देखिए शरत चंद्र, उनके जीवन पर है ये। लिखी किसने है, विष्णु प्रभाकर के द्वारा लिखी गई है। क्लियर है? तो ये प्रश्न नंबर 27। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न नंबर 28। अफ्रीका में रंगभेद तथा उपनिवेशवादियों की स्थानीय और भारतीय मूल के निवासियों के प्रति घृणा और क्रूरता का मार्मिक चित्रण किस उपन्यास में किया गया है? तो देखिए अफ्रीका में रंगभेद है ना, और उपनिवेशवादियों की स्थानीय और भारतीय मूल के निवासियों के प्रति घृणा और क्रूरता, तो किस वाले उपन्यास में है? देखिए विकल्प हैं, पहला गिरमिटिया, जुगलबंदी, परिशिष्ट और तीसरी सत्ता।
तो देखिए सबसे पहली बात तो आती है कि ये उपन्यास हैं किसके, है ना। तो ये जो उपन्यास हैं ये हैं राज किशोर के। क्लियर है। तो गिरिराज किशोर का ऐसा कौन सा उपन्यास है जिसमें इन्होंने अफ्रीका में रंगभेद की बात कही हो, ठीक है। तो ये इन्होंने कही है अफ्रीका में रंगभेद की बात पहला गिरमिटिया में, ठीक है ना। तो पहला गिरमिटिया में क्या होता है कि जो महात्मा गांधी के जीवन पर आधारित ये है कि जब वो अफ्रीका गए थे बैरिस्टर बन के, है ना, तो वहाँ पर उन्होंने देखा कि जो भारतीय हैं, है ना, उनको किस तरीके से दासों के रूप रूप में वहाँ पर उनका एक तरीके से काम करवाया जाता था, उनका शोषण अत्याचार दमन होता था। उस परिप्रेक्ष्य को केंद्र में रखकर क्या है इस उपन्यास की रचना की गई है गिरिराज किशोर के द्वारा। तो आइए अब देख लेते हैं कि अन्य जो उपन्यास हैं गिरिराज किशोर के, उनकी रचना कब हुई है, जो तीन हैं, और इनका जो आधार है या उनमें कौन सी बात किस चीज़ का इसमें वर्णन है, ये देखते हैं। तो देखिए गिरिराज किशोर 1936 में इनका जन्म हुआ है और इनके जो उपन्यास है देखिए अन्य जुगलबंदी उन्नीस सौ तिहत्तर। हालांकि इसके अलावा भी इन्होंने उपन्यास लिखे हैं, अभी हमने सिर्फ वही उठाए हैं जो हमारे प्रश्न में विकल्प थे उनको। तो देखिए जुगलबंदी उन्नीस सौ तिहत्तर में लिखा, अंग्रेजी साम्राज्य के साथ ढहती हुई सामंतशाही और कांग्रेस के रूप में नए सत्ताधारियों के उदय का चित्रण इसमें मिलता है। तो देखिए जुगलबंदी में क्या है कि जो अंग्रेजी साम्राज्य जो एक तरीके से खत्म होता जा रहा था, है ना, और सामंतशाही और कांग्रेस के रूप में नए सत्ताधारी जो आए उनका उदय जब हुआ तो इसी को इन्होंने क्या नाम दिया, जुगलबंदी 1973 में। क्लियर है। अगला जो विकल्प था देखिए वो था तीसरी सत्ता। तो ये कब लिखा इन्होंने, उन्नीस सौ बयासी में, जिसमें पति पत्नी के बीच आने वाले तीसरे व्यक्ति के कारण दोनों के बीच उत्पन्न तनाव की दारुण कथा का चित्रण किया गया है। तो तीसरी सत्ता कब लिखा, उन्नीस सौ बयासी में। तो यहाँ से इसको ऐसे ही याद रख सकते हैं कि पति पत्नी के बीच जो कोई तीसरा व्यक्ति आ जाता है उससे क्या हो जाता है कि तनाव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। ठीक है, वही है तीसरी सत्ता। तो देखिए अब अभी तक हमने दो प्रश्न किए हैं और इन दो प्रश्नों में हमने लगभग लगभग अपने दस प्रश्न के आसपास हमने चीज़ें कंप्लीट कर ली है। तो इस तरीके से जब हम इन चीज़ों को करते जाएंगे, अपनी जो ये क्वेश्चन जो प्रश्नोत्तरी हम कर रहे हैं, तो देखिए इससे हमारा बहुत सारे और भी डाउट्स हैं वो खुद ब खुद क्लियर हो जाते हैं। तो इसलिए परीक्षा से पूर्व जो हमें क्या है, जित जो Mock Test है जितने ज़्यादा हो सकें उनको देने की ज़रूरत होती है। तो ठीक है, इसी क्रम में हम आगे देख लेते हैं कि परिशिष्ट जो कब लिखा इन्होंने 1984 में लिखा और ये दलित जीवन पर आधारित उपन्यास है। देखिएगा कई बार इसको भी एग्जाम में पूछा जाता है कि दो विकल्प इस तरीके से पूछे जाते हैं कि इनमें से कौन सा दलित जीवन पर है और कौन सा नहीं है। तो परिशिष्ट इनका 1984 में लिखा है और ये दलित जीवन पर आधारित है। आईटीआई जैसे तकनीकी शिक्षा संस्थानों में जो हरिजन विरोधी वातावरण का दर्दनाक चित्रण इसमें देखने को मिलता है। तो देखिए जो शिक्षण संस्थान है वो भी इस तरीके की मानसिकता से एक तरीके से अछूते नहीं है, वहाँ पर भी क्या है दलितों के साथ बुरा व्यवहार होता है, ये हमें देखने को मिलता है परिशिष्ट में 1984 में ये लिखा था गिरिराज किशोर के द्वारा। तो पहला गिरमिटिया की चर्चा हमने पहले ही कर ली और इसका जो रचना काल है देखिए वो है 1999 में। हो सकता है इस तरीके से इनको क्रम वाइज भी पूछा जाए, जुगलबंदी, तीसरी सत्ता, परिशिष्ट और पहला गिरमिटिया, तो हमें ये भी याद रखना जरूरी है। आइए प्रश्न नंबर अगला देख लेते हैं कि क्या है। ये कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास ऐतिहासिक सांस्कृतिक उपन्यास नहीं है।
तो देखिए ऐतिहासिक और सांस्कृतिक उपन्यास कौन सा नहीं है इसमें। बाणभट्ट की आत्मकथा, पुनर्नवा, टेढ़े मेढ़े रास्ते और वैशाली की नगरवधू। तो देखिए बाणभट्ट की आत्मकथा और पुनर्नवा ये तो हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के, और इन्होंने क्या लिखा है, इन्होंने तो ऐतिहासिकता और सांस्कृतिक के ऊपर लिखा ही लिखा है। तो इनके ये जो दो उपन्यास हैं ये इसका उत्तर होगा ही नहीं। जो टेढ़े मेढ़े रास्ते हैं ये है किसका, भगवती चरण वर्मा का, और अगला जो है वैशाली की नगरवधू ये है आचार्य चतुरसेन शास्त्री का। तो इनमें से आचार्य चतुरसेन शास्त्री ने भी किसके ऊपर लिखा है, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक जो विचार हैं उनके ऊपर इन्होंने लिखा है, ठीक है। लेकिन जो टेढ़े मेढ़े रास्ते हैं भगवती चरण वर्मा का, ये क्या है, ये इसका सही उत्तर होगा। इसमें जो है ऐतिहासिक और सांस्कृतिक जो दो चीज़ें हैं इनका क्या है, अभाव है। आइए अब हम देख लेते हैं कि इन चारों उपन्यासों में कौन कौन सी चीज़ वर्णित है। तो देखिए बाणभट्ट की जो आत्मकथा है ये 1946 में लिखा है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, ठीक है। हर्षकालीन सामाजिक, राजनैतिक एवं सांस्कृतिक स्थिति का इसमें क्या है, चित्रण देखने को मिलता है। अगला है देखिए पुनर्नवा, तो ये पुनर्नवा 1973 में इन्होंने लिखा, ठीक है। और मध्यकालीन परिवेश में वर्ण व्यवस्था एवं नारी शोषण का इसमें चित्रण देखने को मिलता है। टेढ़े मेढ़े रास्ते ये 1946 में लिखा गया है। गांधीवाद, साम्यवाद और आतंकवाद का टेढ़े मेढ़े रास्ते के रूप में चित्रण है। तो देखिए इसमें संस्कृत संस्कृति का कहीं पर जिक्र नहीं आ रहा है, तो इसलिए टेढ़े मेढ़े रास्ते क्या है, इसका सही उत्तर होगा। तो देखिए वैशाली की जो नगरवधु है आचार्य चतुरसेन शास्त्री का, ये कहता है कि बुद्धकालीन सांस्कृतिक एवं राजनीतिक टकराहट का इसमें क्या है, चित्रण देखने को मिलता है। तो ये चारों उपन्यासों के बारे में हमने थोड़ी थोड़ी चर्चा कर ली कि किसके ये हैं, कब इनकी प्रकाशन हुआ और क्या इनका आधार है, किस चीज़ का इसमें वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम कि निम्नलिखित में से किस कहानी में नौकरी के सिलसिले में बाहर रहने के कारण गजाधर बाबू की लंबी अनुपस्थिति उन्हें परिवार के ढांचे से बाहर कर देती है। तो दोस्तों ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। इस तरीके से पूछा जाता है कि गजाधर बाबू किस कहानी का प्रमुख पात्र है, या कहानी का नाम दे दिया जाता है, उसके जो पात्र है आगे मैच करने को बोला जाता है, ठीक है। तो देखिए चीफ की दावत है, वापसी है, दोपहर का भोजन है और बूढ़ी काकी है। तो चीफ की दावत किसकी है, ये है आपका जो भीष्म साहनी है उनकी। और वापसी जो कहानी है देखिए ये किसकी है, उषा प्रियंवदा की। दोपहर का भोजन अमरकांत ने लिखी, जबकि बूढ़ी काकी प्रेमचंद की कहानी है। तो इस तरीके से भी आपको ये याद होनी चाहिए। तो वापसी कहानी का जो है इसमें गजाधर बाबू हैं, वापसी कहानी का ये प्रमुख पात्र है, है ना। और इसमें ही ये चीज़ देखने को मिलती है कि किस तरीके से जो एक वृद्ध आदमी है वो ही परिवार में क्या हो जाता है, एक तरीके से बोझ हो जाता है, है ना। अपने ही घर में वो एक परायापन उसको महसूस होने लगता है। तो इसका जो सही उत्तर क्या होगा, वापसी होगा, ठीक है। किस आचार्य ने शक्ति, लोक, व्यवहार आदि से प्राप्त निपुणता तथा काव्यज्ञों की शिक्षा प्राप्त कर किया गया अभ्यास को काव्य का हेतु माना है। तो देखिए अभिनव गुप्त है, विश्वनाथ है, राजशेखर है या फिर मम्मट है। तो देखिए कौन सा आचार्य ऐसा है जिसने शक्ति, लोक व्यवहार आदि से निपुणता प्राप्त निपुणता तथा काव्यज्ञों की शिक्षा प्राप्त कर किया गया जो अभ्यास है तो काव्य का हेतु माना है। तो देखिए तीन चीजें मानी है, शक्ति और निपुणता और अभ्यास। इन तीन चीजों को काव्य का हेतु किसने माना है? देखिए काव्य हेतु से प्रश्न पूछा गया है, अब काव्यशास्त्र से प्रश्न पूछे जा रहे हैं ना। तो ये किसने कहा है? ये कहा है मम्मट ने। तो मम्मट क्या कहता है कि इसके लिए क्या चीज चाहिए आपको? शक्ति चाहिए, निपुणता और अभ्यास। ये तीन चीजों का होना बहुत जरूरी है काव्य के लिए। देखिए आचार्य मम्मट का हम मत देख लेते हैं कि ये क्या कहते हैं। ये कहते हैं कि शक्ति निपुणता लोकशास्त्र काव्यान्वेक्षणात् काव्य काव्यज्ञ शिक्षाभ्यास इति हेतु सद्भवे। अर्थात काव्य के तीन हेतु हैं, शक्ति, लोकशास्त्र का अन्वेषण और अभ्यास। वे मानते हैं कि काव्य का बीज संस्कार है, इसके अभाव में इसके अभाव में काव्य रचना नहीं हो सकती। तो देखिए ये मम्मट का मत है, है ना। तो मम्मट ने शक्ति, निपुणता और अभ्यास को क्या माना है? काव्य का हेतु माना है। इन्होंने निपुणता शब्द का प्रयोग व्युत्पत्ति के स्थान पर किया है। ठीक है, जो काव्य के तीन हेतु है ना, तो उनमें से एक व्युत्पत्ति भी है। तो इन्होंने क्या कहा है, जो निपुणता शब्द है उसका प्रयोग इसने व्युत्पत्ति के स्थान पर किया है। ठीक है, व्युत्पत्ति के अंतर्गत सभी प्रकार का शास्त्रीय और लौकिक ज्ञान आता है। क्लियर है ना। तो ये आचार्य मम्मट का मत था कि जो ये, ये जो तीन चीजें हैं ये क्या हैं, काव्य के हेतु हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। अगला प्रश्न है, देखिए भरत द्वारा निर्दिष्ट सात्विक भावों का इनमें से कौन सा समूह नहीं है। तो देखिए आचार्य भरत मुनि जिन्होंने नाट्यशास्त्र की रचना की है, उसमें इन्होंने क्या माना है, सात्विक भाव हैं। तो सात्विक भाव किसके अंतर्गत आते हैं? वो आते हैं आपके अनुभावों के अंतर्गत। ठीक है, अनुभाव के कितने भेद हैं आगे? चार भेद। उन चार भेदों में से एक क्या है आपका सात्विक भाव है। तो इनमें कौन कौन सा समूह नहीं है? देखिए हम इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर तीन, वैपथु, वैवर्ण्य, अश्रु, रोमांच और स्तंभ। तो ये वाला समूह सही है, बाकी जो है उन्होंने अपने उसके अंतर्गत नहीं लिए हैं सात्विक भावों के अंतर्गत। तो वैपथु, वैवर्ण्य, अश्रु, रोमांच, स्तंभ। तो चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं हम कि शब्द की जिस शक्ति से उसके संकेतित अर्थ का बोध हो वहां कौन सी शब्द शक्ति होती है। तो देखिए शब्द शक्ति भी बहुत महत्वपूर्ण चीज है, ये लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं किससे, आपका जो काव्य शास्त्र है वहां से या जो साहित्य शास्त्र है उससे प्रश्न पूछा जा रहा है। तो देखिए शब्द की जिस शक्ति से उसके संकेतित अर्थ का बोध हो, कहने का मतलब क्या है कि जो आप सुन रहे हैं उसका आपको एक तरीके से एकदम से उसकी जानकारी हो जाए, तो वहाँ कौन सी शब्द शक्ति होती है, अभिधा, लक्षणा, व्यंजना या शुद्धा लक्षणा। तो देखिए वहाँ पर कौन सी शब्द शक्ति होती है, तीन ही हमारी शब्द शक्तियाँ हैं, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। तो जहाँ पर इस तरीके का हो कि उसका संकेतित अर्थ का बोध हो, ठीक है, तो उसको कहते हैं अभिधा। क्लियर है कि जो चीज़ जैसे है उसको वैसे ही लिख दिया। वह तोड़ती पत्थर, उसका उदाहरण दिया जाता है ना कि एकदम से हमारे माइंड में वही चीज़ आ रही है। क्लियर है, तो अभिधा। अब देख लेते हैं हम कि इनकी परिभाषा क्या क्या है। अभिधा में क्या होता है कि साक्षात संकेतित अर्थ का बोध कराने वाले व्यवहार को क्या कहा जाता है? अभिधा शब्द शक्ति कहा जाता है। जबकि लक्षणा क्या है? देखिए, जब मुख्यार्थ ग्रहण करने में बाधा उत्पन्न हो तब अन्य अर्थ ग्रहण करने में सहायक शब्द शक्ति को लक्षणा शब्द शक्ति कहते हैं। तो देखिए लक्षणा क्या है कि मुख्य अर्थ ग्रहण करने में जब बाधा उत्पन्न हो, कैसे? जैसे मान लीजिए हम कहते हैं कि वह आज कातिल लग रही है, तो कातिल का मतलब क्या हुआ? कोई लग सकता है कातिल? कातिल का मतलब है कि वो किसी का कत्ल करके आई है ना? नहीं, लेकिन यहाँ पर कातिल होने का मतलब क्या है कि वो बहुत सुंदर लग रही है। ठीक है, तो देखिए ये इसका दूसरा अर्थ है, इसको कहते हैं लक्षणा शब्द शक्ति। फिर जो व्यंजना आती है, देखिए ऐसी शब्द शक्ति जो लक्ष्यार्थ में छिपे व्यंग्यार्थ को स्पष्ट करती है। तो मतलब कि जो लक्ष्यार्थ में जो छिपा अर्थ है ना, उसको अगर वो स्पष्ट कर दे कि क्या चीज़ है, है ना, जो कातिल वाली बात कर रही है कि मतलब उसकी सुंदरता को, को वो चिन्हित कर रहा है, तो या फिर एक तरीके से उसकी वास्तविकता को व्यक्त कर रहा है, उसको क्या कहते हैं? व्यंजना शब्द शक्ति कहते हैं। तो ये तीन तरीके की शब्द शक्तियां होती हैं। आगे इसके भेद हैं, ये हम विस्तार से पढ़ेंगे जब हम अपना साहित्य शास्त्र वाला यूनिट करेंगे, वहां पर हम इन चीज़ों को देखेंगे। तो चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि क्या है। ये कहता है कि कवि के भार को बहुत बड़ा बताते हुए किस आचार्य ने कहा है कि ऐसा ना कोई शब्द है, ना अर्थ, ना न्याय और ना कला जो काव्य का अंग न बन सके। ठीक है, तो ये देखिए कौन कहते हैं शब्द को, अर्थ को और न्याय और कला को कौन मानता है कि ये जरूरी है काव्य के लिए? राजशेखर, भामह, दंडी या फिर आनंदवर्धन। तो देखिए सबसे पहले जो भामह है, काव्य अलंकार में इन्होंने ये बात कही है। क्लियर है ना? तो भामह क्या मानते हैं कि ऐसा कोई भी शब्द नहीं है, ना अर्थ है, ना न्याय है, ना कला, जो काव्य के अंग न बन सके। तो ये सारी चीज़ें क्या है काव्य के लिए ज़रूरी हैं। ये कौन मानते हैं? आचार्य भामह, जो छठवीं शताब्दी के आसपास विद्यमान थे। क्लियर है? आगे अब हम देख लेते हैं कि आनंदवर्धन ने किस काव्य को ध्वनि कहा है। तो देखिए आनंदवर्धन, ये प्रश्न भी कहाँ से? साहित्य शास्त्र से ही पूछा गया है। तो साहित्य शास्त्र बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है हमारे लिए, इसको हम देख रहे हैं अभी, इसी से प्रश्न जो आ रहे हैं। ठीक है, देखिए जिसमें शब्द और अर्थ दोनों अपना महत्व बनाए रखकर अर्थ प्रतिपादित करें, क्या वो ध्वनि है? या फिर जिसमें शब्द शक्ति की सत्ता गौण और अर्थ की सत्ता प्रमुख हो। तीसरा विकल्प है देखिए, जहां शब्द और अर्थ दोनों अपने अर्थ का उत्सर्जन कर व्यंग्यार्थ को अभिव्यक्त करें, या फिर जहां अर्थ की सत्ता गौण और शब्द की सत्ता प्रधान हो। तो आनंदवर्धन क्या कहते हैं देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर तीन, जहां पर क्या होता है, शब्द और अर्थ दोनों अपने अर्थ का उत्सर्जन करके व्यंग्यार्थ को क्या करते हैं, अभिव्यक्त करते हैं। तो विकल्प नंबर तीन इसका बिल्कुल सही होगा। तो देखिए कैसे होगा, यहाँ पर इसको विस्तार से देखते हैं कि काव्यशास्त्र में ध्वनि सिद्धांत एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है, ठीक है, जिसमें शब्द, अर्थ, गुण, अलंकार, रीति संबंधी सभी धारणाओं में बदलाव माना गया था।
इसके स्वरूप का विवेचन करते हुए आनंदवर्धन लिखते हैं, यत्रार्थ शब्दो वा तमर्थों उपसर्जन कृति स्वार्थम व्यक्त काव्य विशेष सध्वनि रीति सूरी भी कथित। अर्थात जहां शब्द और अर्थ अपने अभिधात्मक अर्थ को छोड़कर किसी अन्य अर्थ को ध्वनित करते हैं, उस विशेष प्रकार के काव्यों को विद्वान ध्वनि कहते हैं। तो ये कहते हैं आनंदवर्धन। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं कि नीत्शे का संबंध किस विचारधारा से है। तो देखिए नीत्शे, तो ये अब ये अब आ गया पाश्चात्य से, है ना, मनोविश्लेषणवाद, उत्तराधुनिकतावाद या फिर मार्क्सवाद या फिर अस्तित्ववाद। तो देखिए नीत्शे का जो संबंध था वो था अस्तित्ववाद से, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? अस्तित्ववाद। क्लियर है, ऑप्शन नंबर चार। तो देखिए अस्तित्ववाद के प्रवर्तक कौन रहे हैं? सोरेन कीर्केगार्ड। ठीक है, तो सोरेन कीर्केगार्ड क्या है? अस्तित्ववाद के प्रवर्तक माने जाते हैं। और अन्य जो अस्तित्ववादी हैं देखिए उसमें कौन से हैं? नीत्शे हैं, Karl Jaspers, Martin Heidegger, Gabriel Marcel, Jean Paul Sartre, Albert Camus. तो कई बार एग्जाम में अब इनको पूछा जाता है कि इनका संबंध किससे है, अस्तित्ववाद से है, मार्क्सवाद से है या फिर मनोविश्लेषणवाद, उत्तर संरचनावाद। बहुत सारे वाद हैं ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत आते हैं, तो हम इन चीज़ों को भी हमें पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, अगला है देखिए मार्क्सवादी। तो मार्क्सवादी तो कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंगेल्स ये माने जाते हैं मार्क्सवाद के प्रवर्तक। जो अन्य मार्क्सवादी थे, चिंतक थे देखिए Lukacs, Lenin, Mao Tse Tung, Gramsci, Caudwell, George Thomson, Ernst Fischer, Brecht, Bloch, Benjamin, Goldman, Adorno इत्यादि। तो ये क्या है? ये सारे के सारे मार्क्सवादी हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए मनोविश्लेषणवाद का किसने माना है, प्रवर्तक किसको मानते हैं? सिगमंड फ्रायड को। और आगे इनके जो शिष्य हुए अल्फ्रेड एडलर और युंग। तो ये क्या है? ये मनोविश्लेषणवादी हैं। उत्तर संरचनावाद में देखिए कौन कौन आते हैं? Claude Levi Strauss, Michel Foucault, Roland Barthes, Louis Althusser और जैकियस लकन। तो ये आते हैं आपके किसके अंतर्गत? उत्तर संरचनावाद के अंतर्गत। तो देखिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ से आपकी क्लियर हो गई हैं कि कौन कौन से अस्तित्ववादी हैं, मार्क्सवादी हैं, मनोविश्लेषणवादी हैं या फिर उत्तर संरचनावादी हैं। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं कि क्या है। अगला प्रश्न है देखिए, अपने काव्य सिद्धांत की निर्मित के लिए किस पाश्चात्य आचार्य ने सहज अनुभूति की अवधारणा का सहारा लिया? तो देखिए सहज अनुभूति मतलब आपकी जो इंट्यूशंस हैं, है ना, उनको किसने माना काव्य के लिए? तो देखिए ये माना मैथ्यू अर्नोल्ड, क्रोचे, लोजाइनस या फिर इलियट ने। तो जो सहजानुभूति की अवधारणा का सहारा किसने लिया था? ये लिया था विकल्प नंबर दो क्रोचे ने। इसका सही उत्तर क्या होगा? क्रोचे। देखिए क्रोचे की स्थापना है कि कविता मानव जाति की क्या है? मातृभाषा है। आदि मानव की बोली लयात्मक व काव्यमय ही थी, अतः काव्य के क्षेत्र में उन्होंने सहजानुभूति को महत्वपूर्ण माना है। क्रोचे की कला विषयक धारणा की आधारशिला भी सहजानुभूति है या अंतःप्रज्ञा, इंट्यूशन है, है ना।
जिससे अभिव्यंजना का नित्य संबंध रहा है। सहजानुभूति या अंतःप्रज्ञा स्वयं प्रकाश्य ज्ञान है जो कल्पना से उद्भूत होता है। आत्मा जैसे सूक्ष्म पदार्थ का ज्ञान प्रत्यक्ष अनुमान एवं शब्द के द्वारा संभव नहीं है, वह मात्र अंतःप्रज्ञा द्वारा ही संभव है। कवि की अंतःप्रज्ञा ही काव्य के रूप में रूपायित होती है, कलाकार की कला भी अंतःप्रज्ञा की अभिव्यक्ति है। ठीक है, क्रोचे ने सहज अनुभूति को आंतरिक अनुभूति माना है जो स्वयं प्रकाश्य है और उसे अन्य साधन से उत्पन्न नहीं किया जा सकता। अतः प्रज्ञा और अभिव्यंजना का नित्य संबंध है, दोनों की सत्ता सदा साथ रहती है। तो ये कहते हैं क्रोचे। ये क्रोचे के बारे में थोड़ी सी जानकारी थी कि क्या क्या वो मानते हैं। क्लियर है। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं कि प्लेटो के अनुसार एक समर्थ कवि काव्य रचना किस प्रकार करता है। तो देखिए प्लेटो, अब इस तरीके से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। देखिए जहां पर वर्णनात्मकता है, नीचे आपको पूरे अच्छे तरीके से पढ़ना है कि प्लेटो के सिद्धांत क्या है, वो क्या कहते हैं। किसी सचेष्ट कलात्मक प्रेरणा की अपेक्षा दैवी शक्ति से प्रेरित और अभिभूत होकर, सचेष्ट कलात्मक प्रेरणा और दैवी शक्ति से अभिभूत होकर, दैवी शक्ति की भूमिका से निरपेक्ष कलात्मक प्रेरणा द्वारा, या फिर अपने वैज्ञानिक ज्ञान के सम्यक प्रयोग द्वारा। तो देखिए जो प्लेटो हैं उनके अनुसार कवि जी की जो काव्य रचना है वो होती है किसी सचेष्ट कलात्मक प्रेरणा की अपेक्षा दैवी शक्ति से प्रेरित और अभिभूत अभिभूत होकर। तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा कि जो प्लेटो थे वो मानते थे दैवी शक्ति से प्रेरित होकर ही क्या है, काव्य रचना हो सकती है। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम क्या है कि रामविलास शर्मा कृत महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण का प्रकाशन काल क्या है। तो देखिए जो रामविलास शर्मा है वो किस तरीके के आलोचक हैं, मार्क्सवादी आलोचक। ठीक है, तो इन्होंने जो इनकी बहुत सारी रचनाएं हैं जो इन्होंने लिखी हैं, है ना, समीक्षात्मक जो कृतियां इन्होंने अनेकों लिखी है, लगभग पंद्रह सोलह के आसपास। तो उनमें से याद रखना बहुत मुश्किल है, तो कुछ एक महत्वपूर्ण है उनको आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, तो इसका जो रचनाकाल है देखिए उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ बयासी या फिर उन्नीस सौ बहत्तर। इसका रचनाकाल है उन्नीस सौ सतहत्तर। तो जितनी भी इनकी जो प्रमुख प्रमुख आलोचनात्मक कृतियां हैं उनको आप पढ़ लीजिएगा। या फिर कई बार इस तरीके से पूछा जाता है कि ये किस विचारधारा के हैं, तो ये मार्क्सवादी मार्क्सवादी आलोचक हैं। क्लियर है, रामविलास शर्मा। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम कि अस्मिता मूलक विमर्श को किस साहित्यिक पत्रिका ने सर्वाधिक संवर्धित किया। तो देखिए अस्मिता मूलक विमर्श जैसे आपका नारी विषयक हो गया या फिर आपके दलित विमर्श से रिलेटेड हो गया, है ना, आदिवासी विमर्श हो गया या अन्य चीज़ें हैं जो इनको कहते हैं अस्मिता मूलक विमर्श। तो देखिए ये किस पत्रिका ने सबसे ज़्यादा इनको संवर्धित किया है, वर्तमान साहित्य, वागर्थ, दस्तावेज या फिर हंस। तो इसका जो सही उत्तर है वो है हंस पत्रिका में। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि पीछे लागा जाई था लोक वेद के साथी, आ, आगे थे सतगुरु मिलिया दीपक दिया हाथी। तो देखिए इस तरीके की अब पंक्तियां भी पूछी जाती हैं परीक्षा में, और उनमें से आपने देखना है कि उन पंक्तियों में जो लेखक है या कवि है वो क्या कहना चाहता है। तो बहुत सटीक आपको इसका उत्तर देना होता है। ठीक है, देखिए विकल्प क्या है, लोक और वेद का अनुसरण करने के कारण मैं परम तत्व से दूर था। दूसरा विकल्प है लोक और वेद की रूढ़िवादिता ने परम तत्व के अभिज्ञान का मार्ग प्रशस्त किया। सतगुरु के ज्ञान रूपी प्रकाश से मैंने परम तत्व का साक्षात्कार किया। सतगुरु ने दीपक थमाकर संसार में भटकने के लिए छोड़ दिया। तो देखिए ऑप्शन डी वाला विकल्प तो बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि जो कबीर थे वो सदगुरु की महिमा को क्या मानते थे, ऊपर मानते थे। तभी तो उन्होंने कहा ना, सतगुरु की महिमा अनंत अनंत किया उपकार, तो वो वाली लाइन उन्होंने कही थी। तो डी विकल्प इसका नहीं होगा। फिर आता है देखिए विकल्प नंबर एक कि लोक और वेद का अनुसरण करने के कारण मैं परम तत्व से क्या था, दूर था, है ना। तो ये बिल्कुल सही बात है कि वो जब लोग और वेद का अनुसरण करने से कारण वो क्या थे, एक तरीके से परम तत्व से दूर थे। वेद की रूढ़िवादिता ने परम तत्व के विज्ञान का मार्ग प्रशस्त किया, तो रूढ़िवादिता ने परम तत्व के ज्ञान के मार्ग को प्रशस्त नहीं किया था। तो बी इसका क्या है, गलत होगा। तो ए और सी जो है वो राइट आंसर है। देखिए ठीक है, सतगुरु के ज्ञान रूपी प्रकाश से ही उन्होंने क्या किया था, परम तत्व का साक्षात्कार किया था, बिल्कुल सही बात है। ए और सी इसका क्या है, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम कि उत्तरकांड के कलयुग प्रसंग में तुलसीदास ने लिखा है, आचारहीन और वेद विरोधी लोग ज्ञानी और सन्यासी कहलाएंगे। बिल्कुल सही बात है, ठीक है। जबकि माता पिता अपने बच्चों को मानव धर्म की शिक्षा देंगे, ये इन्होंने उत्तरकांड में नहीं कहा है। तो बी इसका क्या है, गलत गलत है, ठीक है। सी देखिए, पत्नी के मर जाने और घर गृहस्थी और संपत्ति के नष्ट हो जाने के बाद लुटे पिटे लोग ही संन्यास ग्रहण करेंगे। तो ये बात भी इन्होंने उत्तरकांड में कही हुई है। तो कलयुग में अच्छा समय होगा और लोग सुखी होंगे, नहीं। देखिए बी और डी इसमें गलत हैं, जबकि ए और सी इसमें भी क्या है, सही है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर एक जो है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। तो उत्तरकांड, तो इसको विस्तार से हम पढ़ेंगे जब हम अपने जो पाठ्यक्रम है उसको विस्तृत रूप से करेंगे, ठीक है। तो वहाँ पर हम इसको देखेंगे। अभी हम सिर्फ सिंपल अभी जो हमारी प्रश्नोत्तरी है उस पर फोकस करेंगे कि उत्तरकांड में कौन कौन सी चीज़ें थी, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम कि भारत भारती के संबंध में कौन सा कथन सही है। तो देखिए भारत भारती के संबंध में बोल रहे हैं कि कौन सा कथन सही है। भारत भारती रचना किसकी है ये, है ना, मैथिली शरण गुप्त की। और मैथिली शरण गुप्त जो है वो क्या है, राष्ट्रकवि के नाम से उनको जाना जाता था और इसी रचना के बाद ही उनको क्या कहा गया था, राष्ट्रकवि कहा गया है, ठीक है। देखिए भारत भारती की रचना मुसद्दे मद्दो जजरे इस्लाम की प्रेरणा से हुई है, तो बिल्कुल करेक्ट बात है ये। और ये वाली चीज़ें आपको किसमें, जो सरस्वती पांडे एंड गोविंद पांडे वाली जो पुस्तक है उसमें भी मिल जाएगी, है ना। राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना जगाने में यह कृति विफल रही है, तो ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि भारतीय जो भारत भारतीय रचना है वो राष्ट्रीय संस्कृति की चेतना जगाने में सबसे ज़्यादा सफल रही है, ठीक है। गुप्त जी भारत दर्शन के लेखक ब्रजमोहन दत्तात्रेय कैफी से प्रभावित थे, करेक्ट। तो ए और सी इसका क्या है, वो सही आंसर होगा। देखिए विकल्प नंबर एक, ठीक है, इसमें आद्यंत भारत की दयनीय स्थिति का वर्णन नहीं, तो ये डी वाला ऑप्शन भी गलत होगा। क्लियर है, ए और सी इसका सही उत्तर होगा कि मुसद से मद्दो जजरे इस्लाम की प्रेरणा से हुई इसकी रचना, और गुप्त जी जो भारत दर्पण के लेखक ब्रजमोहन दत्तात्रेय कैफी हैं उनसे वो क्या थे, प्रभावित थे, तभी उन्होंने भारत भारती की रचना की। क्लियर है ना। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि दिवस का अवसान समीप था। तो ये बहुत महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं, कई बार हो सकता है कि इन पंक्तियों को पूछा जाए कि ये किसकी पंक्तियां हैं। तो ये जो पंक्तियां हैं देखिए ये हैं सुमित्रा नंदन पंत जी की, जिनको प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जाता है, ठीक है ना।
तो दिवस का अवसान समीप था, गगन था कुछ लोहित हो चला, तरुषिका पर थी अब राजती, कमलिनी कुलवल्लभ की प्रभा। देखिए इन पंक्तियों का आशय क्या है? ये कहते हैं कि सूर्यास्त हो गया था या आसमान में लालिमा फैलने लगी थी, चिड़ियां अपने नीड़ों में विश्राम कर रही थी, पेड़ों की फनगी फुनगियों पर सूरज की आखिरी किरणें विराजमान थी। तो देखिए दिवस का अवसान समीप था, मतलब आसमान में गगन था कुछ लोहित हो चला, तो कहने का मतलब है कि आसमान में क्या थी, लालिमा फैलने लग गई थी और चिड़ियों का कहीं पर जिक्र नहीं हुआ है। तरुषिका पर थी अब राजती की, जो तरुषिका मतलब पेड़ों की शाख ऊपर चोटियों पर क्या है, फनगियों पर सूरज की जो आखिरी किरणें थी वो विराजमान थी, है ना। तो इसका क्या है, बी और डी इसमें सही चीज़ें हैं कि इन दो चीज़ों का वर्णन इसमें देखने को मिलता है। तो ये इन पंक्तियों का क्या है, आशय है। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं।
उर्वशी के तृतीय अंक के आधार पर कौन से कथन सही हैं? शक्तिशाली और दुर्धर्ष पुरुष भी सुंदरियों के कटाक्ष से आहत हो जाते हैं। उर्वशी मानवी है, उर्वशी कहती है यह देह भाव भ्रांति है, या फिर पुरूरवा के अनुसार मर्त्य मानव को देवता कहा जा सकता है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर चार, ए और सी, कि शक्तिशाली और जो दुर्धर्ष पुरुष हैं वो भी सुंदरियों के कटाक्ष से क्या हो जाते हैं, आहत हो जाते हैं। और उर्वशी ये कहती है कि जो ये देह है वो क्या है, भाव भ्रांति है। तो विकल्प नंबर चार ए और सी इसका क्या है, सही उत्तर होगा।
अगला हम प्रश्न देख लेते हैं। अंधेरे में कविता को कविता से संबंधित कौन सी टिप्पणियां रामविलास शर्मा की हैं? तो देखिए रामविलास शर्मा से दूसरा प्रश्न पूछा गया है, अंधेरे में कविता से संबंधित कौन सी इनकी जो टिप्पणी है वो रामविलास शर्मा की है। अंधेरे में कविता की मूल समस्या यही है कि मध्य वर्ग की बुद्धिजीवी सर्वहारा वर्ग से तादात्म्य कैसे स्थापित करें। तो देखिए मैंने पहले ही कहा कि जो रामविलास शर्मा है वो कैसे हैं, वो मार्क्सवादी हैं। तो मार्क्सवादी किस चीज़ को मानते हैं, दो वर्गों की बात करते हैं, एक पूंजीपति वर्ग, दूसरा सर्वहारा वर्ग। ठीक है, तो जहाँ पर भी वर्ग की बात होगी तो आपने, अगर आपको इस तरीके का प्रश्न नहीं समझ आ रहा है तो आपने यही चीज़ रखनी है याद कि रामविलास शर्मा क्या थे, मार्क्सवादी थे, जो दो वर्गों की बात करते थे। तो देखिए इनमें जो विकल्प आ रहे हैं, मुक्ति डी ऑप्शन देख लीजिए, मुक्तिबोध की मुख्य समस्या क्या थी, अपना वर्ग छोड़कर दूसरे वर्ग के साथ तादात्म्य स्थापित करना। तो देखिए इसमें भी वर्ग की बात हो रही है, है ना। तो ये ए और डी इसका क्या हैगा, सही आंसर होगा। ठीक है, ए और डी। अगला प्रश्न देख लेते हैं जिसमें लिख रहे हैं, कीने हूं कोरिक जतन अब कही काढ़े कानू, भो मन मोहन रूपू मिली पानी में को लानू। इस दोहे के संबंध में क्या सही है? तो देखिए इस तरीके के प्रश्न ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। इसमें क्या कहा रहा है कि इसमें नायिका का कृष्ण के प्रति अनन्य प्रेम व्यंजित हुआ है। करेक्ट है कि इन वाली पंक्तियों में क्या है, कृष्ण के प्रति अनन्य प्रेम वर्णित है। नायिका के मन रूपी सरोवर में कृष्ण का लावण्य कृष्ण का लावण्य पानी में नमक की तरह घुल गया है। तो देखिए दूसरी लाइन से ये चीज़ सही है कि जो मनमोहन रूपू मिली पानी में को लानू, ला, लोनू का मतलब है नमक की तरह वो घुल गया है। ठीक है, कृष्ण की रूपा शक्ति से नायिका अपने मन को अलग करना चाहती है, नहीं वो तो अलग नहीं करना चाहती, कोरी का अर्थ है कचोटना, तो ये भी इसका गलत है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ए और बी, विकल्प नंबर चार। अगला प्रश्न देख लेते हैं कि श्रद्धा और ईड़ा से संबंधित मुक्तिबोध के एक सही कथन कौन से हैं। क्लियर है? तो देखिए ईड़ा का जो व्यक्तित्व है वो सामाजिक सार्वजनिक महत्व से विन्यस्त है, श्रद्धा के पास कोई अपना सार्वजनिक जीवन नहीं है। क्लियर है? और ईड़ा बुद्धिवाद की प्रतीक है, श्रद्धा में आत्मबुद्ध भावुकता का क्या है, अभाव है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर दो, ए और बी।
बोध ने जो ये कामायनी के लिए लिखा था, उन्होंने एक ग्रंथ जो कामायनी एक पुनर्विचार 1961 में इन्होंने लिखा है, उसमें इन्होंने ये बात कही है।
चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन रामविलास शर्मा का है। तो देखिए एक और प्रश्न जो है रामविलास शर्मा से ही पूछा गया है फिर से। तो यहाँ पर देखिए साहित्य की प्रचारात्मकता का प्रश्न सामाजिक जीवन की यथार्थता की कसौटी पर हल किया जा सकता है। तो ये कौन कहते हैं, आचार्य राम सॉरी रामविलास शर्मा। अगला है कि वास्तविक जीवन तथ्यों को ओझल रखकर श्रेष्ठ साहित्य की रचना की जा सकती है। तो वास्तविक जीवन तथ्यों को ओझल तो नहीं रखा जा सकता, तब श्रेष्ठ रचना नहीं हो सकती, वास्तविकता तो उसमें होनी चाहिए। ठीक है, पिछली संस्कृति से नाता तोड़कर हवा में नई संस्कृति को जन्म नहीं दिया जा सकता, तो बिल्कुल सही बात है, अतीत के बिना भी वर्तमान को समझा जा सकता है, तो ये गलत है। ठीक है, तो इसमें ए और सी जो है वो सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम, सिद्धों से संबंधित रामचंद्र शुक्ल के कौन से कथन सही हैं। तो देखिए ये आखिरी प्रश्न है हमारा आज का कि सिद्धों से संबंधित जो शुक्ल जी हैं उनका जो कौन सा कथन है वो सही है। तो देखिए ये कहते हैं कि वज्रयान में आकर महासुखवाद का प्रवर्तन हुआ। बिल्कुल करेक्ट बात है कि इन्होंने कहा था कि वज्रयान में ही आकर क्या हुआ, जो महासुखवाद का प्रवर्तन हुआ है। नाथपंथ सिद्धों की परंपरा से नहीं निकला है, तो ये बात क्या है, ये गलत है कि जो नाथपंथी थे वो सिद्धों से ही निकले, जब सिद्धों में वामाचार क्या हो गया था, बढ़ गया था, है ना, उनमें पंचमकार की प्रवृत्ति आ गई थी। ठीक है, तो उसी से क्या निकले थे, नाथ निकले थे, ये गलत है दूसरा विकल्प। ठीक है, सिद्धों का साहित्य शुद्ध साहित्य के अंतर्गत नहीं आता है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल इस बात से बिल्कुल अग्री करते हैं कि जो सिद्धों का साहित्य है वो शुद्ध साहित्य के अंतर्गत नहीं आता है, इसीलिए इन्होंने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में उनको ज़्यादा स्थान नहीं दिया है। ठीक है, सिद्धों की बानियाँ सांकेतिक नहीं हैं, तो ये भी क्या है, गलत है। तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार था, है ना। तो इसमें देखिए ए और सी इसका सही उत्तर होगा, विकल्प नंबर एक। तो ये थे दोस्तों 26 से लेकर के 50वें प्रश्न, और हमारी जो प्रश्नोत्तरी है आज की वो यहीं पर संपन्न होती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा या फिर आपको वीडियो में कुछ एक चीज़ें ऐसी लग रही हैं कि जिनके प्रश्न के उत्तर में जो है सही आपको नहीं बता पाया हूं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।